हेलो एब्रिवान सच्छी काल जी सारे आनों मॉस्ट वेलकम ट्योराउन चैनल राइट ओन जेडी भी स्टुडेंट सीट है जुलाई दो हुजार देन जारे नहीं तथ होड़ेली पूरी दी पूरी एक न्यू सीरीज स्टार्ट हो चुकी है जिसे विच आप अप पन्जाब दस्या सी कि आज तो हड़े टोपी कमप्लेट हो जाएगा देन बिल्कुल आज आप इस टोपिक नो बिल्कुल कमप्लेट कर दवांगे और कलो आप एक वारे इस दे एमसी क्यू सब्सक्राइगे और उस तो नेक्स्ट वीडियो दे विच दिसक्रिप्श किता जाएगा चै जो प्रेजंटेशन्स ने उज़े विच तरिके नाल पूरे दे पूरे नौट्स ने ताहन वोथे पेज देते जानगे प्लस ताहाट दे नाल जो पैसेज ने उशेर किते जानगे ताके तुसी एजली आपने पैसेज दे उपर भी काम कार सोको पैरा दे विच्छो फिफ्टीन नंबर दे कोश्च नांदे ने ओनानों भी कवर कार सोको पैपर बान पैपर टू दोनों स्टुडेंट्स ली रहेगा सो टाइम ना विस्ट कर दे हुई आपका कांटीनु कर दे हां चेप्टर नंबर बान लेक्चर नंबर थ्री ठीक है जी ताहां कल आपकी डिसकुस किता सी थोड़ा जे कोवर व्यू लेले ने या कल आपका अचेटर ने चेटर नों स्टुडेंश अचा चेप्टर ने ननल एक सिस्पट करके डिन सब्सक्राइब जिस्तूर उनस करें। मात पाश्यादी लोडते महत्तावारे बच्चेविच पाश्यादी विकास किवे हुंदा है वो पढ़ांगे ति बहु सार यह पोटेंट जी हैं डेफिनिशन नहीं ओ तो हर्डी सामने डिसकस होंगी है ठीक है कई डेफिनिशन लिखके कोशन पुछलें दे है ता इस देन आली अपना चेप्टर कवर हो जोगा चलो लाइक नहीं किता सब्सक्राइब नहीं किता शियर नहीं किता तो हडी डॉंट फ्रगेट टू शियर औलसो ते सब्सक्राइब तो कारी दो जिकल हल तक तो सी नह एक्रता दा सब्सक्राइबो चेफिर 1घ टarti 5S4 है निरंतर हो रहा है हान好吃 जीआ स्लाइक पार्शाद जो भीकास है उने न्रेंतर हो रहा है लगालो इंपोर्टेंट लिख लो जो तहां नू चैडिस्फेक्शन दिन दा हो करो क्योंकि यह बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट जो कोश्चन है पाशा दा मुढला रूप केडा है ठीक है रूप अधिगाल होगी तहां रूप में तहां नू दास दिन आचाननी है याद कि में कितनी जा सकते है पाशानू रिपटेंट के में कारते हैं जा ता बोल के कारते हैं अपनी विचारा नू जा लिखके कर दे तो यह रूप हों दे ता अगर था नो पुछला जान दा मुढला रूप केडा है जा मुढला दी जगा ते मोखीक नी चलो अरंबिक हो गया अमली हो गया असली जा मूल कोई वी शब्द तो हडली यूज कर सकते हैं तो यह की होएगा अपने को मुढला रूप मोखीक होंदा है मतला आप प्रेफर कीनू कर दे हैं सब तो पहला अगर आप विचार रखने होने ता आप मतला बोल के ज्यादा प्रेफरेंस देने हैं आप मोखीक रूप अपना मुढला रूप होंदा है अरंबिक रूप होंदा है जा अमली रूप होंदा है लेखने लेही नौलेज होनी जुरूरी है पढ़ना लिखना आना जुरूरी है बट बोलने लिए किमे भी आप अपने विचार रख सकते हैं थर्ड अगर आप गाल पाशन नों के में सिख्या सी पंजाबी पाशन के में सिख्या सी चलो that is a totally different thing कि आप कार्दी इंवार्मेंट देवेच शेखलेया हाना बड़ जोद आपा लिखना शुरू करतेया ता ओड़ अड़ एड़ अड़ इड़ आप के में सिख्धेया एक बहुत पतली जी बुक हु अपना माइंड निया शुरूर हुद आपा इमेज़ नों याद राख देशी ता जोदो भी बच्चा उठ नों देख दाया तो समझ लेंदे कि हांजी उड़ उठ उस ती गलगिती जा रही है ता इत्थो मतलब की हो गया देखके सिखना ते इस देखके सिखना नों ही आइध हे जानिया हुदा वच्केन मजबोठ हो जान दिया किस दो भरद लिखना शुरू कर दिया मतलब लिखना है मतलब नंडरा तो दा खोडम्दी ने अ इस अ दिय हैप जे लने ईक बचा आपन्स कि शुरु कर्देंदे महीं था ओड़ इकनि देख्या इतर भशा आदा याद करो उस टाइम कोई पिच्छ नाल नहीं सिखाया जान्दा ए ग्रैमर है जो दो ओधो तक बच्छा समझना शुरू कर दिन्दा है ता मतलब अपा पाशन की में सिखा दे हैं मूर्थ तो अमूर्थ इमेजिस तो बिना इमेजिस ताओ ठीक है जी क्लियर है नेक्स्ट थार्डिकल जो फोर्थ पॉइंट नंजर आ रहे होएगा फोर्थ पॉइंट देविच की लिक्या होया है के पाशा जनम जात नहीं हुंदी इस दा मतलब की हो गया कि अपा जनम तो मतलब अपा पाशा सिख के नहीं आंदे दा इस वेरी रियल थिंग तू कि तिन साल दा बच्चा दो साल दा बच्चा बहुत वदी अपनी मधा तंग बोलना शुरु कार दिन दा बहुत ही वदी अपनी तरिके नालो बोल दा अपनी पाशानू बड़े दा मतलब अब अब अहीं होएगा कि जो दो बिल्कुली रिखान बोल देनिंग उन्हादी मधा टांग इंग्लिश होंदी यह तो क्या रिख़्ेश्च पंजाबी बोल दे निए पेरेंसभी भी बोल दे जान कर दिन आ दा बच्छा जान जान होंदी यह तो आफ्ट पाशा चीळा इंपनाशा पाशा बच्चर ऱेंड लिपी ज कर्दों से देखर हुए पाशा चिन हित हुए ए भॉस सारी सींबल पाशा देखे ने परापने आपने डेखे हैं जो सिंबल जे नाल बनी हुए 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 है तो कोई है नी SIMP notre point है नीजहें पॉइंड कि लुग सिह जानदी है जेट इस अनुकरन थोडा है सही कालियो पाश देखन दी कोशिश कर दे, फिर हो कोपी कर दे, फिर हो बोल दे, ति उद्धा हो सिख दे, ठीक है, तो पाशो नकल नाल सिखी जान दिया, नकल नू ही अनुकरन गयन देने, सेवंथ पॉइंट की है, हर एक पाशा दी, अपनी स्तुंतर लिपी हुँदी है, बिल्कुल, अगर तुसी गालकारियों किसे पाशा दे, देखो, दो चीजा हुदी आने, जा पाशा होएगी, जब बोल दी होएगी, ठीक है, जिस पाशा दी अपनी लिपी हुदी है, उन्हो प्छाब पारा पाउसा बोल देयां जेंदि अपनी लिपी नहीं हुँंदि इसनों आपकी बोल देयां बोली For example, पंजाबी दी अपनी पंजाबी जो लेंग्विज है उन्हों पारा पाउसा बोल देयां को उदियों अपनी की लिपी है केडे लीपी है जी ग्रमुखी लीपी ... हाना ची केडे लीपी है ... इस लेभ देवनागा जाङ्च भंधिया है ... लाई शत्वाय हूँदने ... gefährशंदने discipline ... पाशा भंजाबीयो झाल रिक दे दि citrus भंदने ... ऊछिक है ... यह ढ़त जाआ है ... पजाबी पाशादिया ने अगे अग्या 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 थिक आप अग्याल कर यह ज़डियां थे रिदेशन पाशामन्धा आप क्या सकते हैं कि पत्व किसे टाइम ने पर किरती ते सुबहां है और चयनलन धने पेसल रिता में अपना पाशादी पर कीड़ती ते सुभा जो की बहुती कॉमन जी है चिज्जाने उस तो बाद अगर आपा गाल करिए नेक्स्ट आ जान द आपने को ली मात पाशादी हुन अपनू लोड क्यों पहेगी जी कर अपने स्कूल लांदे विच जाके सेकें लेंग्विज ही सिख हुन है तो अपना अपने आपनों मात पाशादी लोडी की हुई हाय अफुन अगरी ते विच अगर आपा गळ करिए सब्सक्रादी अपने आपनी सब्सक्रा ऑद इस तुरा पर आपने आपने आपनों रिपर्सेंट करीन विच सेम आत तुन कारन देस सुय अपनी करीन भाद्धा हुन्दै थर्ड आप गाल करिये रस्मी पाशा सिखन देच सहाय कुंदै यह थूर्सा सोच अवाटी शारी पाशा हुन दिये अगर आप गाल करिये मात पाशा ते फेर आपा से ख़दे यहां बोसारे रूल्स उसे में पई लिज्विस चैन देना यहार में बाहई ο कि की मारे सवायर में होई ऑपसे से राण के तब नुच के, जो रुप आपा कोई पाई लिछ कार दो एक कने अएर्जू लें लोगाई ने बाहई एवाई ली चैन दी से राण भाणता है अगर तुसे वधिया इंटर्व्यों देन लें इंग्लिश लेंग्विज सिखोंगे तो सिख दे हुए तहाँ नू जो लोड पारी है ओ थोड़ी अपनी मातपाशा दी पारी है मतलब तहाँ नू इंग्लिश दे विच कोई लाइन नी समझ आ रही है तो उसनो पर अपनी लेंग्विज आना जुरूरी है तांके आपनी डाउट्स क्लियर कार सब्किये हुए उन जी नू इंग्लिश नहीं आंदी ओ डाउट आपनी इंग्लिश लेंग्विज दे विच के कोई वी सेकेंड पाशा सिखन दे लेए अपनी मात पाशा दी बहुत ज्यादा जुरूरत पहन दी है बल्के ओ ही अपनी कामबान दी है थर्ड अगर फॉर्थ पॉइंट अगर तुसी देख़्ों ता आथ नू समझन दे विचे सा है कुन दी ओही गाल लागी दुबारा कि पॉइंट नू समझना होवे ता आपको कमफडेबल की दे विच हुनिया आपने लेंग्विच हुनिया पॉइंट नूबर फाइव जो है समाज एक एक ता विच आध इस ओल्सो वेरी कॉमन पॉइंट ठीके ता एस इगा आपने को ल मात पाशा दी लोड क्यों है जो दो लेंग्विजेश सिखन यहीं ने ता उना दे विच भी आपने मात पाशा दी ही लोड पैंदी है ठीके जी उस तबार आगया तो हर्ड को बच्चे विच पाशा सदा विकास किस तरिक्के नाल हुन्द है हुन्चे में मैं ताहन दास वरी से कि बच्चे दा सख दै पहला ए रोना ची लाउना शुरू कार देंदे है ठीक है जी ताह सब्तों पाला बच्चा ओविसली जनम लेंदे सार तो बोल लेगा नहीं जनम लें तो बादो रोना ची लांदा है एक तरिक्के नाल जदो उसनों बोलना ही नहीं आंदा ता फिर वह फिलिंग्ज उन एक्सप्रेस करने शुरू कार देंदा है जो कि बिल्कुल ही नैचुरल है ताह एह जड़ा सब्तों परला त्रिक्का है बिल्कुल नैचुरल है बच्चा सिखादा नहीं है अप उन्नु सिखाने नहीं वी आमे रोना है जाया हसने दरह कुछ नहीं है आप अनु भी पता है देट इस केला बढ़ में आप उन्हायं चांगे अलेम नगे न UP घृष बाल अपर बढ़ा रीर शुरू कार देंदा है जोुड़ा छह ऑन ixon शुरू कर देना जाए शुरू कर दिंदा प्यवर 여러나े पोलना यह थोःट होड़ा पणनना शुरू कर देना तक्षा में इस थी होग यह थोड़ा थोड़ा बिल्कुली मतलब कोपी कड़ करना शुरू कार दिन थार्ड अगर आपका काल करिये स्वर तिव एंजननु सुनके समझन दी कोशिश कर दया ते उसे ही त्रिक्के नल दोहराऊं दी कोशिश कर दया हुन इस मतलब की हो गया स्वर एंजन की हुन देने जड कोपी कर दी कोशिश कर दया कि बिल्कुल ज हमें तोसे बोल्रयों में ही ओ वी कोशिश कर दया है कर दाया जनी तो ही कोशिश कर दया टे उम्हान व्हाँदी शारीन थी क् surtout हो अने शुरू हो ज लागन लाग जानदा है कि जेकर आपने उसनों थोड़ी जियां मतलब कुछ भी आप हास रहें तो समझ जानदा भी हांजी खुश हो रहे ने खेड देयां तो इसारेयां दी पाशों समझ आजना शुरू कर देंदा थोड़ा जा गुस्तिना बोले तो चुप भी कार जानदा श्री जानदा ओकर जानदा थे अब चुप आपने पाकर भी मजबूत कर देयां ताके रिपीट कार सकते तो बहुत बलकुल उसे त्रीके नल फिर से त्रीके नल शुरू कर देंदा मादेशा सिख जानदे उस्तो बात जो बढ़ जो तो स्कूल देविच शामीं हुंद है फिर किती जाकर जड़े बाक के दो कोशल ने दिखो अपने पाशा दी चार कोशल ने गेड़े-गेड़े सुनना बोलना लिखना और पढदना यह न्य जड़े कोशल निए सुनना थे बोलना बच्चा मात पाशा देभिच अपनी कार्दी विछी सिख लें देभ। लिखना पड़ना जड़ा कोश्रा ये बच्चा किते शिख़देभिच पुरन ही सिख़देभ। अपने ग्यान देभिच बदा कर देभिच मज्बूत कर लें कुछ नहीं सीयुक्ष है नुस अफ़रा। सब्सक्राइब बॉल जाए, कॉछिष है जोतरी समझ धवीच, लिए इसलिए भी आपना अब कमें सब्सक्राइब करों, अइसलिए जोतरी जोतरी नुद के आपनी कॉछिष है। तो इस तरह के ना लिख बच्चरे विच के हुंदाया पाशा दा विकास हुंदाया लास्ट टोपिक जो है आज दा उसनों डिसकस कर देया कि मात पाशा दे सुबंदी कुछ परिवाश हमाने देखो जड़ी अपा साइकोलोजी पड़ा रहे हैं पैडा गोजी पड़ रहे है तो सब तो पहले डेफिनेशन देख सकते हैं अरस्तु ने दिती सी अरस्तु के कहन दे सी कि मुनुख ने एक समाजिक प्राणी है तो इसे जड़ा विकास है समाज दे विच रहकी हो जगदा हूं तो तो सोचोंगे कि मदर्ड टंग दे विच ए कित हुआ गया क्योंकि बच समाज दे विच ही पोसीबल है उन जेकर तो सिक छोटे बच्चे ने जंगल दे विच छड़तोंगे समाज तो बहुं दूर छड़ता हूंगे ता बच्चा ओते ता हानू पंजाबी इंगलिश जा हिंदी बोल दा हुआ नजर नहीं आ हुआ हुआ नहीं पता से केडी समझ सकता है जब बोल सकता है सेकेंड अगर आपा गल करिये वाइगोस्की की सिगे अबिसली समाज देवारे ही इनने बहुत सारा कम किता सी ठीक है इनने कैसे कि जड़ी पाशा दी हूंद है ते भी कास है उसमाज तो बाहर रहे के नहीं हो जोड़ता है रिपेट ओही चु अगर जड़े वारे में गाल केते है इसी नॉम जामस की जड़े काएंदे सी के बच्चे रिवेचे जड़ी पाशा सिखन दी योगता हूंदी है और जणम जात हूंदी है को कि सोचे ना लिगाल ला है इनन्या छोटा जा बच्चा जिन्नों हल तक पैंचल भी नी फढ़न ठीक है फॉर्थ जो है और सेमोल ने की ती सी सदिती सी डेफिनिशन के मात पाशा मुनुखी श्रीर दे तड़क दे दिल दी बोली है अत्ते भी मात पाशा दे इंपोर्डेंस नों ही रसे गया कि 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 निक आपना जिमे के अपा तड़क दा दिल है उसे बिना आपा अब बिना आप पाशा जो बच्चा अनुकरन ना सिख़दा है और अगर तो हनो पुछलें के बच्चा मात पाशा सिख़दा के में आता नकल करके अनुकरन करके सिख़दा है ठीक है जी सेवन्थ अगरा पा गाल करिये प्रिंसिपल तेजा सिंगने के कहा से के एहे पाशा बच्चे नू मादी कुख वेचो अत्य बापती गुरती वेच मिल दिया मतलब जनम तो ही उसे अंदर एक्वालिटी हुन दिये के ओ पाशा नू सिख सके पीबे लाड़ दे वेच अगर पाशा बच्चरी ओके मैं रिपीट हो गया थी इसनों थोड़ा काट कर दो चीके मैं अथे लिखरीयां डेफिनिशन हाँ जी अथे लिखरीयां डेफिनिशन पीबी बे लाड़ वलो जो दिती गई है कि जोक अगर आप अगाल करिए एक जही पाशा है जही पाशा है जिस वेच बच्चा सोचदा समझदा अथे अपने सुपने सकार करदा है यह जोद वी बहुत जादा क्लीयर है जोद भी तोड़े मांदे विछ वीच आए पने अपने ईपने अपने अपना गल करदे और अपने सुपने भी आपा उसे अकोडिंग मतलब प्लैनिंग हो गया सारा कुछ अपना मात पाशा देनार ही जोड़या हुआ है एकल कैन्वल एकोंसी पी भी बला ठीक है अब लिए डेफिनिशन गलत है इसनों थोड़ा इग्नोर कर दियो और इव इलकुल सही है इन्हों नुट कर दियो ठीक है अशे इस ही आपनी आजडी क्लास जसनि विज आप आप आ कुछ डिस्कस कृता बच्चे विज पाशा दाका दाका सब्स हों इसको इंण सब्सक्राइब करें नहीं तो कितना किते मेरे ही चानल दोपर है गयां विने बट एंसे क्लास देविच होंगे बहुत इंपोर्टन जी एंसे क्यूस करन तो बाद फिर आपा सेकेंड शुरू करांगे क्लियर है स्टील कोई विता हां डाउट है यू किन आसकें इन दे कमेंट सेक्षिन और थैंक यू सो मच्छ टेक केर सब्सक्राइब श्रूर कर दियो